हेलो दोस्तों, आज हम आपसे बहुत ही टेस्टी दही बड़े की रेसिपी शेयर करेंगे, जो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। स्पेशली हम गर्मियों के सीज़न में तो इसे बार बार बनाते हैं, क्योंकि गर्मी के मौसम में इसे खाने का मज़ा कुछ और ही रहता है। और आप में से कुछ लोगों को लगता है कि दही बड़े बनाना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, बहुत सारी मेहनत लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसे बनाना बहुत आसान है, बस थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन हमारे जो दही बड़े हैं वो बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं। तो चलिए रेसिपी देख लीजिए ताकि आप भी इसे बार बार बनाएँ। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने 500 ग्राम दही लिया है। तो यहाँ पर दही की कंसिस्टेंसी देखिए, ये ना ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा गाढ़ा है। अगर हम भल्ले के ऊपर दही डालेंगे तो वो आसानी से इसे एब्जॉर्ब कर लेगा। और यहाँ पर मैंने इस दही को इस छलनी से छान लिया था, इसलिए ये इतना स्मूथ हो गया है। तो आप भी इस तरीके से कर लीजिए ताकि आपको इसे फेंटना ना पड़े, फेंटने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अब हम यहाँ पर आधी टेबल स्पून काला नमक डालेंगे और फिर हम यहाँ पर एक टेबल स्पून पिसी हुई शक्कर डालेंगे। तो दही में मिठास अपने हिसाब से आप शक्कर डालिए कि आपको दही कितना मीठा पसंद है। और थोड़ा सा मैंने नॉर्मल नमक डाल दिया है, तकरीबन एक चौथाई चम्मच। और अब हम इन सबको अच्छे तरीके से मिला लेंगे। मिलाने के बाद में अब हमें दही ठंडा चाहिए तो इसे हम फ्रिज में रख देते हैं। तो चलिए अब हम अगली तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक कप उड़द दाल बिना छिलके वाली पाँच घंटे पहले गला के रखी थी और ये अच्छी तरीके से फूल गई है। अगर आप इसको ऐसे तोड़ोगे ना तो ये आसानी से टूट जाएगी और एकदम फूली फूली सी है। आप चाहो तो इसको सात से आठ घंटे भी भिगो के रख सकते हो और कम से कम आप चार या पाँच घंटे तो भिगा के रखना ही है। तो चलिए अब हम इसको पीस लेते हैं। दाल को पहले दो तीन बार अच्छे से धो लेना, उसके बाद ही हम इसको थोड़ी थोड़ी करके मैं दो बार पीसूँगी। तो यहाँ पर मैंने आधी दाल डाल दी है और अब हम यहाँ पर पानी डालेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट बात, यहाँ पे ठंडा पानी डालना फ्रिज वाला, तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून या फिर आप तीन से चार टुकड़े बर्फ़ के भी डाल सकते हो, उसके बाद ही पीसना। ये देखिए कितना स्मूथ सा पेस्ट बन गया है। तो यहाँ पर आप कोशिश करिए फ्रिज का ठंडा पानी या फिर आप बर्फ़ के टुकड़े डालकर इसको पीसे। इससे जो हमारा ये पेस्ट है वो गर्म नहीं होगा और जब पेस्ट हल्का सा गर्म होता है तो जो भल्ले हैं वो थोड़े से हार्ड बन जाते हैं। तो इस पेस्ट को आप एक बड़े बर्तन में निकालिए और दूसरी बार भी मैंने दाल को अच्छी तरीके से पीस लिया है। तो यहाँ पर अभी ये जो पेस्ट है हल्का सा भारी लग रहा है, लेकिन अब सबसे ज़्यादा मेहनत यहीं पर करनी पड़ेगी। और यहाँ पर ध्यान रखिए, दाल को पीसते समय आप ज़्यादा पानी बिल्कुल भी यूज़ मत करना, थोड़ा-थोड़ा पानी यूज़ करना। और अब हम यहाँ पर आधी टेबल स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और उसके बाद में हम इसे अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो हाथ है उसको एक ही डायरेक्शन में घुमाना है ताकि इस पेस्ट में अच्छी हवा भर जाए और ये जो पेस्ट है वो एकदम लाइट हो जाए। तो यही सब तो हमें यहाँ पे करना है, इस पेस्ट को एकदम लाइट बनाना है, बिल्कुल व्हिपिंग क्रीम की तरह, उतना लाइट नहीं लेकिन हाँ बिल्कुल उसके जैसा दिखना चाहिए।
और यहाँ पर मुझे इस पेस्ट को फेंटते हुए तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं और इस पेस्ट का टेक्सचर बिल्कुल बदल गया है, एकदम लाइट हो गया है। मुझे हाथों में भी एकदम लाइट फील हो रहा है। ये देखिए, आपको भी ये एकदम फूला फूला सा दिख रहा होगा। ये देखिए, थोड़ा सा लग रहा है ना व्हिपिंग क्रीम की तरह, बिल्कुल इसी तरीके का टेक्सचर होना चाहिए। तो चलिए अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि ये हमारी 15-20 मिनट की मेहनत सफल हुई या नहीं। और इसे चेक करने के लिए हम एक कटोरी में पानी लेंगे, उसमें थोड़ा सा पेस्ट डालेंगे और ये देखिए ये ऊपर तैर रहा है, मतलब हमारी मेहनत सफल हो गई है। अब हमें इसे फेंटने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हम यहाँ पर भल्ले बनाते हैं। तो आप चाहो तो ऐसे ही हाथों से ऑयल में डाल सकते हो या फिर आप ऐसी कोई चम्मच लीजिए, उसमें तेल लगा लीजिए और जितने बड़े आपको भल्ले बनाना है उतना पेस्ट डाल दीजिए। ये देखिए, बहुत ही सिंपल तरीका है। तो दूसरी तरफ हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था कढ़ाई में और ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं है और ना ही ज़्यादा ठंडा है। अब हम एक एक करके यहाँ पर भल्ले डाल देंगे। तो यहाँ पर आप ऐसा भी कर सकते हो, ऑयल को अच्छा गर्म कर लो, उसके बाद में गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए और सारे भल्ले आप यहाँ पर डाल दो एक एक करके, जितने भी इस ऑयल में आ जाए। उसके बाद में आप गैस की फ्लेम को चालू कर दीजिए, लो टू मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं सारे भल्ले और अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें फ्राई करेंगे। और यहाँ पर ये ऐसे अगर चिपक जाए तो टेंशन ना लेना, ये जैसे जैसे फ्राई होंगे अलग हो जाएंगे। चलिए अब हम इनको दूसरी तरफ पलटा देते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे भल्ले को पलटा दिया है और इन्हें हम थोड़ी देर तक और फ्राई करते हैं, एकदम लाइट गोल्डन कलर आने तक। तो यहाँ पर ये देखिए, ये अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। ये जो ऑयल के बुलबुले हैं वो भी कम हो गए हैं। तो ये समझ जाइए कि ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। ज़्यादा देर तक हमें यहाँ पर फ्राई नहीं करना है। चलिए अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे भल्ले निकाल लिए हैं। चलिए एक बार हम हाथों से डालकर आपको दिखा देते हैं। आड़े तिरछे शेप की चिंता ना करना, थोड़ी देर बाद फूलने के बाद में ये गोल ही हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको जितने बड़े भल्ले बनाना है बराबर मात्रा में पेस्ट लेकर डालना है। और ये देखिए थोड़ी देर में सारे एकदम गोल हो गए हैं। और ये गोल तभी होंगे जब आप पेस्ट को अच्छी तरीके से फेंटोगे, तो एकदम फूले फूले से भल्ले बनेंगे। और चलिए अब हम इनको पलटा देते हैं और इनको भी हम उसी तरीके से फ्राई कर लेंगे, एकदम लाइट गोल्डन कलर आने तक।
और ये यहाँ पर भी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। चलिए अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे पेस्ट के भल्ले बना लिए हैं और यहाँ पर अगर आपको इन सारे के दही बड़े एक साथ नहीं बनाना है, आधे बनाना है और आधे को बाद में बनाना है, तो आप इन्हें ठंडा होने के बाद में किसी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके फ्रिज में रख सकते हो और जब खाना हो तब आप उसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कुनकुना गर्म पानी लिया है, जिसमें हम आधी टेबल स्पून नॉर्मल नमक डालेंगे, आधी टेबल स्पून काला नमक डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। इससे जो भल्ले हैं उनमें अच्छा फ्लेवर आएगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम यहाँ पर भल्ले डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैं आधे ही डाल रही हूँ, आधे का यूज़ मैं बाद में करूँगी। तो आप भी अगर थोड़े से बाद में यूज़ करो तो इसी तरीके की प्रोसेस कीजिए। कुनकुने गर्म पानी में उनको 15 से 20 मिनट डुबा कर रखना है, ठीक है। और चलिए यहाँ पर हम एक भल्ले को कट करके दिखाते हैं। ये देखिए एकदम नरम और स्पंजी बना है, बहुत ही अच्छा बना है, सॉफ्ट एकदम। तो चलिए अब हम इनको 15 मिनट के लिए ढक कर रख देते हैं। 15 मिनट के बाद में ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए ये एकदम फूल गए हैं, इनके अंदर पानी भर गया है। तो इसे हम हल्के हाथों से निचोड़ेंगे, इससे पानी के साथ ऑयल भी बाहर निकल जाएगा और भल्ले हमारे एकदम ऑयल फ्री हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको हल्के हाथों से निचोड़ना है, एकदम ज़ोर नहीं लगाना है, ज़ोर लगाने से ये फट जाएंगे। तो चलिए अब हम इनको सर्व कैसे करते हैं देख लेते हैं। कोई से भी सर्विंग प्लेट या फिर बाउल भी ले लीजिए, उसमें भल्ले निचोड़ कर रख लीजिए और इस तरीके से आप उनके ऊपर दही डाल दीजिए। दही हमने डाल दिया है। अब हम इमली की खट्टी मीठी थोड़ी सी तीखी चटपटी चटनी डालेंगे ऊपर और इमली की चटनी के बाद में हम हरे धनिया और हरी मिर्च की चटनी डालेंगे। उसके बाद में ऊपर से भुना हुआ जीरे का पाउडर स्प्रिंकल करेंगे और जीरे पाउडर के बाद में हम थोड़ा सा काला नमक भी स्प्रिंकल कर देंगे और उसके बाद में थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर भी स्प्रिंकल कर देंगे। ये ज़्यादा तीखी नहीं है। और ये देखिए यहाँ पर हमारी दही भल्ले दही बड़े की प्लेट बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी बने हैं ये दही बड़े। आप लोग भी इस तरीके से बनाकर एंजॉय कीजिए। और अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। बाय।